दोस्तो अगर आप एक cricketer बनना चाहते हो और आपके पास क्रिकेट academy जाने के लिए पैसे नहीं हैं, या फिर आप यह जानना चाहते हैं कि बिना क्रिकेट academy join करे क्या हम cricketer ban sakte hai, क्या cricketer बनने के लिए क्रिकेट academy जाना ज़रूरी है, तो इस video में मैं आपके इन सारे सवालों का जवाब देने वाला हूं कि क्या हम बिना क्रिकेट academy join करे एक cricketer ban sakte हैं कि नहीं। तो दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आप एक cricketer बनना चाहते हो तो हो सके आपको एक academy join कर लेनी चाहिए। लेकिन दोस्तों अगर आपके पास क्रिकेट academy join करने के लिए पैसे नहीं हैं या आपके घर वाले आपकी सपोर्ट नहीं करते हैं क्रिकेट खेलने के लिए, तो ऐसे में आपके मन में सवाल आता है कि क्या हम बिना क्रिकेट academy join किए cricketer ban sakte हैं, क्या हम अपने देश के लिए खेल सकते हैं? तो दोस्तों इसका जवाब है हाँ। दोस्तों आप बिना क्रिकेट academy join किए एक सफल cricketer बन सकते हो और अपने देश के लिए क्रिकेट खेल सकते हो। दोस्तों कुछ ऐसे खिलाड़ी हुए हैं जिन्होंने कभी academy ज्वाइन नहीं की, लेकिन अपने टैलेंट और मेहनत के दम पर आज वो इंडिया के लिए खेल रहे हैं, जैसे कि उमेश यादव, नवदीप सैनी। दोस्तों अगर आपके अंदर टैलेंट है तो आप भी bina academy join कर एक cricketer बन सकते हो। इसके लिए मैं आपको तीन ऐसे पॉइंट्स बताने वाला हूं, अगर आप इन पॉइंट को फॉलो करते हो तो आपको इससे बहुत मदद मिलेगी। दोस्तों तीन में से तीसरा पॉइंट ऐसा है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और इससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी। तो दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखना। दोस्तों सबसे पहला पॉइंट है कि आपको तीन से चार घंटे हर रोज प्रैक्टिस करनी होगी। दोस्तों अगर आपने क्रिकेट academy ज्वाइन नहीं की है तो आपको अलग से प्रैक्टिस करनी होगी। आपको अपने बेसिक पे ध्यान देना होगा। ये बेसिक आप कहाँ से सीख सकते हो इसके बारे में मैं आपको तीसरे पॉइंट में बताने वाला हूँ। दोस्तों चाहे आप एक गेंदबाज हो या फिर एक बल्लेबाज हो, आपको हर रोज तीन से चार घंटे प्रैक्टिस करनी होगी। प्रैक्टिस करने के लिए आपके साथ कोई दूसरा दोस्त भी होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों अकेले प्रैक्टिस करना बहुत ही मुश्किल है, खास करके अगर आप एक बल्लेबाज हो, क्योंकि दोस्तों आपके पास कोई ऐसा दोस्त होना चाहिए जो आपको बॉल फेंक सके और आप अपनी प्रैक्टिस कर सको। तो दोस्तों सबसे पहला पॉइंट यही था कि आपको हर रोज तीन से चार घंटे पूरी लगन से मेहनत करनी होगी ताकि आप एक अच्छे बैट्समैन या एक अच्छे बॉलर बन सको। दूसरा पॉइंट है कि सही समय पे ट्रायल्स देते रहें। दोस्तों होता क्या है, जब आप एक academy ज्वाइन कर लेते हो तो वहां पे आपको जानकारी मिलती रहती है कि ट्रायल्स कब होने वाले हैं, लेकिन जब आप academy ज्वाइन नहीं करते हो तो आपको अलग से जानकारी हासिल करते रहना होगा कि कब ट्रायल्स होंगे। इसके लिए आपको इंटरनेट या यूट्यूब पे देखते रहना होगा कि कब ट्रायल्स होने वाले हैं और इन ट्रायल्स में हम कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आपको इन सारी चीज़ों को ऑनलाइन ही पता करना होगा और आपको ट्रायल्स में पार्टिसिपेट लेकर अच्छा परफॉर्मेंस करना है ताकि आपकी सिलेक्शन हो सके।
दोस्तों अगर आपके मन में सवाल आ रहा है कि हम बिना क्रिकेट academy जाए ट्रायल दे सकते हैं, तो दोस्तों इसका जवाब है हाँ। क्रिकेट के ट्रायल कोई भी दे सकता है, चाहे आप क्रिकेट academy में जाते हो या नहीं जाते हो, बस आपके अंदर टैलेंट होना चाहिए। क्योंकि क्रिकेट ट्रायल देने के लिए काफ़ी अच्छे अच्छे प्लेयर्स आते हैं जिन्होंने क्रिकेट academy में अच्छे से क्रिकेट सीखा हुआ होता है। ऐसे में आपको सेलेक्टर के आगे अच्छा परफॉर्मेंस करना होगा ताकि वो आपको सेलेक्ट कर सकें। तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, अगर आप academy में नहीं जा सकते तो आपको ऑनलाइन सीखना होगा, आपको अपने बेसिक्स सुधारने होंगे। क्योंकि दोस्तों अगर आपकी टेक्निक अच्छी है तो आप एक अच्छे लेवल पे क्रिकेट खेल सकते हो। वैसे तो यूट्यूब पे आपको बहुत सारे चैनल मिल जाएंगे, लेकिन दोस्तों क्रिक साइंस क्रिक साइंस पे आपको दिलीप सिंह जो कि N I C gold medallist और N C A level one के B C C I qualified coach हैं, इनकी वीडियो से आप बहुत कुछ सीख सकते हो। अगर आप मेहनत करते हो तो आप एक बहुत अच्छे प्लेयर बन सकते हो। इनकी एक और खासियत है, इनकी हर वीडियो हिंदी में होती है और जी एक एक बात पूरी डिटेल में बताते हैं और मुझे नहीं लगता कि इनसे अच्छा ऑनलाइन आपको कोई और सिखा सकता है। तो दोस्तों ये थे वो तीन पॉइंट। अगर आप तीन पॉइंट को फॉलो करते हो तो आपको बहुत हेल्प मिल सकती है। दोस्तों इस वीडियो के एंड में मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि अगर आप एक cricketer बनना चाहते हो लेकिन यह सोचकर आप घर बैठे हो कि मेरे पास क्रिकेट academy ज्वाइन करने के पैसे नहीं हैं तो मैं cricketer नहीं बन सकता, तो दोस्तों ऐसा नहीं है। अगर आपके अंदर टैलेंट है और आप पूरी लगन से मेहनत कर सकते हो तो आप bina academy ज्वाइन करे भी एक सफल cricketer बन सकते हो। तो दोस्तों मैंने आपको तीन पॉइंट बताए हैं, आपको इन तीन पॉइंट को ध्यान में रखकर आगे बढ़ना होगा और पूरी लगन से मेहनत करनी होगी। तो दोस्तों अगर आप पूरी लगन से मेहनत करोगे तो आप जरूर एक दिन सफल cricketer बन सकते हो। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल Unacademy cricket को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।